और दोस्तों, आज का हमारा लेक्चर जो है confessional statement के बारे में है आज हूँ confessional statement अंडर सेक्चिन 164 या बी-सी के बारे में ब्यान करेंगे और इसके बारे में जो CRPC के लास के हैं उस पी डिस्कस करेंगे और पुलिस रूमन जो लागू होता है कनफिशनल स्टेटमेंट पे उसके बारे में बात करेंगे और जो कन्य शहादत के आर्टिकल इसके लागू होते हैं जो लाइक होते हैं कनफिशनल स्टेटमेंट पे उसके बारे में भी हम डिटेल से इंशाला 164 CRPC section है और 163 CRPC confessional statement से मतलग है और 263 confessional statement से मतलग है यह 4 sections है और सबसे पहले हम 164 के बारे में ब्यार करते हैं Power to record confession No.1 कोई भी magistrate first class या second class जिसको provincial government में यह अख्तियार दिया हो कि वो confessional statement या statement under section 164 CRPC record कर सकता है जिसे इकवाली ब्यान भी कहते हैं तो वो record करने का इक्तियार रगता है ऐसे ब्यान को ब्यान इकवाल लेग ब्यान भी कहते हैं इकवाले जरुम भी कहते हैं और confessional statement भी कहते हैं Subsection 2 यह कहती है कि यह जो ब्यान record किया जाएगा 364 CRPC की रोशनी में किया जाएगा अब हमें यह ब्यान भी काड़ करने के लिए कौन से लाकों मदे नज़र रखना है वो है 364 364 क्या कहता है 364 यह कहता है कि मुर्जम जो कहेगा वो ही लिखा जाएगा अगर उसकी जबान में वो ब्यान नहीं लिखा जाएगा तो उसको वो ब्यान पढ़के सनाया जाएगा और अगर किसी भी जगाल पर वो यह कहता है कि यहां पर कमी हुई है या कोई जयाती गर्मी जयात वो जो और एड करना चाहता है कोई अजाफा करना चाहता है तो उसके ब्यान में उसका अजाफा दिया जाएगा नमबर दो जब वो सब कह चुके तो उसका दस्खत लेने चाहिए और मजेस्टेट दस्खत करें मजेस्टेट अपनी मौझूदगी भी ब्यान रिकार्ड करेगा और अपने हाथ से साटिफकेट लिखेगा मजेस्टेट अपना साटिफकेट लिखेगा अगर उसकी कोई मजबूडी हो तो वो उसकी रिजर लिखेगा मगर सबसेक्शन फूर इसका यह कहता है कि यह दफ़ा की 263 जौाद फेक के मुल्जम पर लागू नहीं होता दफ़ाद प्रेसित क्या है ऐसे केसिज रिकार्ड इन केसिज वेर देर इस नो अपील कि ऐसे केसिज जिन में अपील नहीं होती जैसे समरी ट्राइल है या प्रेटी केसिज हैं उनमें 263 CRPC के पताबक उसमें यह जरूरी नहीं है 364 का अप्रिकेशन जरूरी नहीं तो दोस्तों कनफिशनल स्टेट्मेंट के बारे में हम बात कर ले थे नमबर तीन 164 CRPC का नमबर तीन क्या कहता है नमबर तीन यह कहता है कि कनफिशनल स्टेट्मेंट के लिए जब कोई मुल्जम कोई भी आयो लेकि आएगा तो उसको वाज़िक टाइम दिया जाएगा आदे घंटे का घंटे का पौने घंटे का दो घंटे का ताके उसको तसल नमब लाद हूँ और मजस्टेट उसे ये कहेगा कि आप यह ब्यान देने के बावंग नहीं है आपके ओपर कोई पबंदी नहीं है आपके ओपर कोई question नहीं है कोई आपके ओपर pressure नहीं है कोई आपका compromise अगर भार हुआ है तो वो आप free है मैं आपको पुलस के हैंड-वर करूंगा मैं यहां से डिर्क्ट आपको जेड रही दोगा तो अगर आप जो भी यहां पर ब्यान देंगे जो भी कनफिशियर करेंगे वो आपके खलाफ evidence के तोर पर इस्तमाल हो सकेगा और आपको उस evidence को इस्तमाल करने जी सूरत में इतनी सजा हो सकती है जो जरुम होगा जिस जरुम में उसने वाले जरुम दिया होगा तो उसको वह वज़े है कि आप पावंग नहीं हो आप मजबूर नहीं हो आपको अगर किसी ने किसी किसम की भी कोई inducement दी गई है आपको किसी किसम का भी कोई लालच दिया गया है या आपको कोई किसी किसम का ड्राया गया है तुमकाया गया है तो आप समझें कि आप आजाद हैं आपको कोई किसी किसम की कोई कुछ नहीं कह सकता मैं मुझा स्टेट हूँ आपके हथकरी करवा दी है आपको मैं सीधा जो है वो लग अप में बिजवा दूँगा पुलिस के हैंडवर नहीं करूँगा तो लहाजा आप 163 यह कहती है कि अगर कोई ब्यान किसी इंड्यूजमेंट पे या किसी प्रैशर पे या किसी ड्रा के धुंका के लिया जाएगा तो वो भी कनफेशनल स्टेटमेंट उसके जिम्रे में नहीं आता इंड्यूजमेंट मगारा से 163 जो है वो उसको कंट्रोल करता है कि 163 के मतावक जो है आप किसी को कंप्रुमाइज करके इंड्यूज करके प्रैशर करके उसका स्टेटमेंट रिकार्ड नहीं कर सकते यह इसकी भी पबंदी वर 63 की भी करनी है तो दोस्तों जब यह ब्यान मकंबल हो जाएगा तो उसका सेग्नेचर दिया जाएगा और उसके बाद मुल्जम का सेग्नेचर लेने के बाद मजस्टेट अपने हाथ से सर्टिटेट लिखेगा कि मैंने इसको उसमें भी यह गिलियर करेगा कि मैंने यह इसको कहा था वाजव तोर पर यही एविडिंस यूज हो सकती है इस्तमाल हो सकती है अगर आप कोई इस किसम का अपने एकवाल जरू करेंगे तो तो वो उसका certificate देगा और उसको पढ़के सनाएगा जब उसको पढ़के सनाएगा तो उसका वो signature करेगा दोस्तों जब ये 164 CRPC Confessional Statement रिकार्ड किया जाएगा तो आन ओध नहीं होगा इसमें ओध नहीं लिया जाएगा ओध एक 1873 के मताबक सब इसके section 5 है section 5 के मताबक ओध नहीं लिया जाएगा अगर ये ओध लिया जाएगा तो ये violation है लागी तो मुल्जम का इक पाली ब्यान किसी दूसरे मुल्जम के सामने नहीं लिया जाएगा मुल्जम अगर दो है तो एक मुल्जम का ब्यान लिया जाएगा दूसरे को उसको अलैदा रखा जाएगा ताकि उसके ऊपर कोई असर अदास ना हो दोस्तों इसके अलावा ये है कि य नब जो है यह पुलिस रूल के 25 के 27 के जिम्रे में भी आता है पुलिस रूल चेटर 25 और रोल नमबर 27 इसमें भी यही पबंदिया बियान की गई है कि किसी को भी इंड्यूस नहीं किया जाएगा इसको ध्राया नहीं जाएगा और अफसरान पुलिस अफसरान इसको यह परिशान करके या किसी से वादा करके किसी को कुछ भी लालच देंके तो इसके लिए से स्टेटमेंट नहीं लिया जाएगा तो 25 का स्टामन यह वो इस से पावंद करता है कि इस किसमका प्रेशरा इसलिए यह कोई फियर यह खौफ नहीं दिलाया जाएगा और एपंड statement बजधेत्स रिकार्ड करेगा बजधेत्स जब रिकार्ड करेगा statement तो statement रिकार्ड करते हुए भी पहले तीन चार Quesection यही करेगा किहां कि aap जो व्यान देना चाहते हैं आप Flagstä desperately दे रहे हैं रजहकराना दोर पर दे है या आपके उपर कोई बबंदी है यह स्वाल पूछेगा उसमें पाकाइदा एपेंडेक्स 25 का 27 के मताबर चैप्टर 25 रूल 27 के मताबर क्वेस्चन पहले तीन चार यह भू करेगा आपके उपर कोई दबाव तो नहीं है आपके ऊपर कोई प्रैशर तो नहीं है आपने कुछ कंप्रोमाइस तो तो खरके बाहर नहीं आपके साथ पास साथ कोई पूस्ट ने अग्रिमेंट तो नहीं किया कि हम यह कर देंगे हम वह कर देंगे तो ये सारी चीजें 25 के 27 में लिखी हुई हैं ये चार प्वेस्टिन के पेंडेक्स में भी लिखी हुए फिर कनुन शहादत के आर्टिकल 37 के मतामें यही इंड्यूस्मेंट 163 के बारे में और आर्टिकल 37 जो है वो दोनों एक ही चीज़ को वाज़े करते हैं कि किसी किसम की इंड्यूस्मेंट नहीं होनी चाहिए किसी किसम का लालज नहीं होना चाहिए किसी का किसम का कंप्रोमाइज नहीं होना चाहिए तो 37 भी 163 की ही स्पोर्ट करता है 38 और 39 Confession to police officer not to be proved 38 यह कहता है 39 यह कहता है Confession by accused while in police custody not to be proved against him और section 40 article 40 कनूने शाधत article 40 जो है कनूने शाधत का वो यह कहता है कि अगर कोई चीज़ how much information received from accused may be proved पुलिस की custody में अगर कोई चीज़ कोई recovery करवाता है मनसा में जैसे किसी pointation पे ले जाके कोई weapon recover करवाता है किसी pointation उसकी pointation पे कोई heroin कोई जर्स या कोई और नार्कटेक्स परामद होती है तो वह particle 40 में अगर के मताबक उससे प्रूफ किया जा सकता है तो आर्टिकल 41 आर्टिकल 41 confession made after इसी किसम की वो जो inducement है inducement पे कोई इसी किसम का कोई भी confession जो लिया जाएगा वो approved नहीं हो confession or what is two men confession otherwise relevant not to be cause irrelevant because of promise or secrecy confession otherwise relevant not to be cause irrelevant because of promise or secrecy article 43 constitution of approved confession affecting person making it and other jointly under trial for same offense इसका subsection A कहता है such confession shall proof against में कहता है इसका subsection B कहता है the court may take into consideration such confession as circumstantial evidence against such other person तो ये confession के बारे में जो हमारा लेक्शर है इसमें पुलिस रूर और कनुन शहादर और सिया किसी के मताबर जो जो उसकी requirement है वो हमने ब्यान कर दी है और इन्शाला इसी तरह से आपकी information के लिए आपकी knowledge के लिए आएंदा भी हम इसी तरह के लेक्शर आपके लिए इन्शाला त्यार करके आपको पेश करते रहेंगे आपकी चसओकी तरह करके लिए अज़गे धन्चाला थाभ मेंवें घुछ बालदार देन्चार्खकी लिए झापकी लिए से नहीं चाहँ जको जड़एंगे